हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपके लिए मैं एक नया टॉपिक लेकर आ गया हूँ। काफ़ी आपकी डिमांड आ रही थी कि सर UP SPECIAL के कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें बताइए। तो UP SPECIAL की अगर मैं बात करूँ तो यूपी आपको पता ही है कितनी ज़्यादा जनसंख्या है, भौगोलिक क्षेत्र में भी काफ़ी बड़ा है। तो ऐसी स्थिति में यूपी की बहुत सारी खास बातें और पूरी एक बहुत मोटी किताब आती है परीक्षा वाणी की, जिसमें पूरा UP SPECIAL रहता है। तो अगर इतना सारा पढ़ने की बात होती है तो आपको पता ही है, इतना सारा पढ़ लेते तो बात ही क्या थी, ठीक है। <laughs> तो लेकिन पेपर में वहाँ से नहीं आता इतना सारा। पेपर में कुछ जो मेन मेन चीज़ें हैं वहीं से क्वेश्चन आते हैं। तो आपकी ये दिक्कत दूर करने के लिए मैंने जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स थे UP SPECIAL से, उसकी एक वीडियो आपके लिए बनाने जा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगी। ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक एंड शेयर करिएगा, कमेंट कीजिएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहली जो चीज़ है वो है यूपी का यदि क्षेत्रफल की हम बात करें तो यूपी का जो क्षेत्रफल है वो है लगभग दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस किलोमीटर स्क्वायर, जो भारत के भौगोलिक क्षेत्र का लगभग कितना है, 7.33%। देखो, वीडियो थोड़ी धुंधली है क्योंकि ये जो मेरे पास नोट्स थे वो काफ़ी पुराने हैं, तो इसका जो पीडीएफ बनाया था वो भी काफ़ी धुंधला सा आया है। तो आप को अगर ये साफ़ ज़्यादा नहीं दिखता है तो आप अपने मोबाइल में जब यूट्यूब वीडियो चलाएं तो उसके पिक्सल्स बढ़ा लें। फिर भी अगर थोड़ा सा दिक्कत होती है तो मेरी वॉइस को ध्यान से सुनिएगा, पॉज पर पॉज कर करके सुनिया करिए वीडियो को। इससे फ़ायदा क्या होगा, इससे ये फ़ायदा होगा अगर आप पॉज कर करके सुनेंगे तो आपको कई चीज़ तीन चार बार सुननी पड़ेंगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपके दिमाग में बैठेगा जल्दी, ठीक है। सबसे अच्छी जो चीज़ होती है वो यही होती है कि अगर हम डिस्कस करके कोई चीज़ याद करते हैं तो वो दिमाग में जल्दी रहती है बजाय ऐसे ही रटने के, ठीक है। ये प्रैक्टिकल है, मैंने खुद अपने साथ एक्सपीरियंस किया है और आपने भी ज़रूर कहीं ना कहीं इसको एक्सपीरियंस किया ही होगा, ठीक है। तो भारत का जो भौगोलिक क्षेत्र है उसका यूपी के पास कितना परसेंट है, 7.33%। और यदि मैं बात करूं क्षेत्रफल के आधार पर तो यूपी भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के आधार पर। और जनसंख्या के मामले में तो आपको पता ही है, कोई टक्कर ही नहीं है, पहले नंबर पे है ही, ठीक है। अगर हम बात करें यूपी के सीमावर्ती राज्यों की तो आठ राज्य हैं जिनसे यूपी की सीमा लगती है और साथ ही एक केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली, उसकी भी सीमा लगती है। कौन-कौन से आठ राज्य हैं, बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ज्योग्राफी का भी है और UP SPECIAL का भी है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड और दिल्ली। तो आठ और एक नौ केंद्र शासित, नौवां केंद्र शासित प्रदेश मिला के टोटल नौ हो गए जिनसे जिनसे यूपी की सीमा मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट है, यदि पूछा जाए यूपी का ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सबसे अधिक राज्यों से सीमा मिलती है, तो वो है सोनभद्र। इसकी चार राज्यों से सीमा मिलती है, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार, ठीक है। इन चार राज्यों से सोनभद्र की सीमा मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है, यदि हम बात करें कि यूपी किस किस चीज़ के उत्पादन में पहले स्थान पर है। तो यूपी में सबसे ज़्यादा गेहूँ उत्पादन होता है। टोटल फूड प्रोडक्शन भी सबसे ज़्यादा यूपी में ही है, सारे उत्पाद मिलाकर कुल खाद्यान्न के। दुग्ध में भी पहले नंबर पे है, पशुधन यानी लाइव स्टॉक उसमें भी पहले नंबर पे है। गन्ना तो सबसे ज़्यादा यूपी में होता है, आलू वो भी सबसे ज़्यादा यूपी में है, सबसे ज़्यादा जो रेलवे मार्ग है वो भी सबसे ज़्यादा यूपी में है, सबसे ज़्यादा बैंक शाखाएं वो भी यूपी में है, जनसंख्या ही इतनी है क्या करें। और सबसे ज़्यादा पोस्ट ऑफिस जो है वो भी यूपी में ही है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, सर्वाधिक वर्षा यूपी में कहाँ होती है? तो गोरखपुर में होती है, ये टॉपिक मैंने ज्योग्राफी में भी कवर किया था। और सबसे कम वर्षा यूपी में होती है मथुरा में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर हम बात करें 2011 की जनगणना की, तो 2011 जनगणना के अनुसार यूपी की जनसंख्या लगभग कितनी थी? 19.98 करोड़ थी, जो भारत का लगभग साढ़े सोलह परसेंट थी कुल जनसंख्या का, ठीक है। नियर अबाउट यानी 20 करोड़ आप कह सकते हैं। जो लिंगानुपात था यूपी का वो था 912 और जो जनसंख्या घनत्व था वो था आठ सौ उनतीस। यदि हम बात करें कि लगभग कितनी, अ, 10 साल में वृद्धि हुई 2001 से 2011 तक, तो यूपी की जनसंख्या में लगभग 20.2% की वृद्धि हुई 2001 से 2011 तक 10 साल में, ठीक है। यूपी की जो शहरी जनसंख्या है वो है कितने परसेंट? 22.27 परसेंट और ग्रामीण जनसंख्या जो है वो है यूपी की लगभग 77.73 परसेंट। ये डेटा लिख रहा है ये करोड़ों में, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो ग्रामीण जनसंख्या है भारत में वो ऑब्वियसली कहाँ पर है? यूपी में ही है। और सबसे ज़्यादा जो शहरी जनसंख्या है वो है महाराष्ट्र में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, गरीबी रेखा के नीचे यूपी में लगभग कितने परसेंट लोग हैं? तो नियर अबाउट तीस परसेंट कह सकते हैं, twenty nine point four three percent, ठीक है। जन्म के समय जो जीवन प्रत्याशा है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी है यूपी में, वो है लगभग एक, यदि हम पुरुष की बात करें तो लगभग पुरुष बासठ पॉइंट नौ साल जीता है एवरेज यूपी में, और जो महिलाएं हैं वो पैंसठ पॉइंट चार साल ऑन एन एवरेज यूपी में जीती हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलें तो अगर पूछा जाए पहला और सबसे छोटा पक्षी विहार यूपी का कौन सा है, तो पहला और सबसे छोटा पक्षी विहार यूपी का नवाबगंज पक्षी विहार है, जो कहाँ पर है? यूपी के उन्नाव में, ठीक है, कानपुर के पास है, यूपी के उन्नाव में। पहला ग्राम वन पूछा जाए तो वो है बेलहत्थी ग्राम, जो कहाँ पर है? सोनभद्र में। अगर हम बात करें डायस्पोर की, डायस्पोर एक तरीके का मिनरल है, खनिज है, उसका सबसे ज़्यादा उत्पादन भारत में कौन करता है? यूपी ही करता है। हीरा यूपी में कहाँ मिलेगा? हीरे के लिए प्रसिद्ध है बांदा, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है ललितपुर। सबसे बड़ा उद्योग जो है यूपी का वो है हथकरघा उद्योग यानी हैंडलूम इंडस्ट्री, ठीक है। नेशनल हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? सात अगस्त को मनाया जाता है, याद रखना।
नेक्स्ट है जो यूपी है उसमें टोटल एस कितने हैं? इकतीस हैं। विशेष आर्थिक क्षेत्र यूपी में इकतीस हैं। प्रथम चीनी मिल यूपी में कहाँ स्थापित की गई थी? देवरिया प्रतापपुर में, ठीक है, 1903 में। नेक्स्ट पॉइंट है, राज्य में राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम के केंद्र कितने हैं, यानी नेशनल थर्मल पावर प्लांट कितने हैं एनटीपीसी के? तो सात हैं, ठीक है। एकमात्र परमाणु जो केंद्र है वो कहाँ पर है? वो नरोरा में है, बुलंदशहर में, ठीक है। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में यूपी के कितने स्थान हैं? चार स्थान हैं। एक तो आगरा का किला है, एक ताजमहल है, एक फतेहपुर सीकरी है और एक है कुंभ मेला। कुंभ मेला 2017 में शामिल किया गया था, ठीक है। अर्धकुंभ होता है छह साल बाद, महाकुंभ होता है बारह साल बाद, ठीक है। चार जगह होता है कुंभ मेला, उज्जैन, हरिद्वार, इलाहाबाद और नासिक, ठीक है। नेक्स्ट है माननीय काशीराम पर्यटन प्रबंधन संस्थान, ये कहाँ पर है? टूरिज्म रिलेटेड डिपार्टमेंट है, ये ऑर्गेनाइजेशन है, कहाँ पर है? ये लखनऊ में है, चिनहट में, ठीक है। नेक्स्ट है राज्य ललित कला अकादमी, ये कहाँ पर है? स्टेट ललित कला अकादमी, ये है लखनऊ में, और मेन जो इसका हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में है। यूपी संगीत नाटक अकेडमी, ये भी लखनऊ में है। भारतेंदु नाट्य अकादमी, ये भी लखनऊ में है। राष्ट्रीय कथक संस्थान, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना इसको, ये है लखनऊ में। एक ये वाला इंपॉर्टेंट है काफ़ी और एक ये वाला भी इंपॉर्टेंट है काफ़ी, ठीक है, इन दोनों को मत भूलिएगा। भारतीय कला भवन, ये कहाँ पर है? ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है पेपर में, ये है वाराणसी में, ठीक है। भारतीय कला भवन वाराणसी, कला एवं शिल्प महाविद्यालय ये लखनऊ में, मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय ये भी लखनऊ में, ठीक है। नेहरू जी और ये सब इलाहाबाद और लखनऊ के लिए ही फेमस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टोटल ग्राम पंचायत तो यूपी में कितनी है? तो ये डेटा पुराना हो गया है, तो इस डेटा को अभी आप छोड़ दीजिए, इसको गूगल एक बार कर लीजिएगा क्योंकि चेंजेस हो गए होंगे। नेक्स्ट है, प्रदेश में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई के अनुसार यूपी किस स्थान पे आता है? तो सेकंड स्थान पे आता है। पहले नंबर पर राष्ट्रीय राजमार्ग सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? तो वो है महाराष्ट्र में, ठीक है। यूपी का जो राज्य सड़क परिवहन निगम था उसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। यूपी के राज्य राजमार्ग प्राधिकरण की स्थापना 2004 में हुई थी। यूपी में टोटल डीम्ड विश्वविद्यालय कितने हैं? तो वो हैं 27, ठीक है। राज्य के डीम्ड विश्वविद्यालय हैं 27, ठीक है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी कितनी है? सेंट्रल यूनिवर्सिटी है 6, ठीक है। कौन कौन सी? A M U, B H U, B R Ambedkar जो कि लखनऊ में है, ठीक है। और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी याद रखना सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है यूपी की, ठीक है। राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन यूनिवर्सिटी है, कहाँ पर? विमान से रिलेटेड रायबरेली में। और एक छठी है Rani Lakshmibai central agriculture university, ये रानी लक्ष्मीबाई है तो कहाँ होगी? झांसी में। ये छहों याद रखना, ठीक है। ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये छहों याद रखिएगा कहाँ कहाँ कौन कौन सा है, ठीक है। बी आर अंबेडकर वाली याद रखना, ये आगरा यूनिवर्सिटी वाला नहीं है, ये लखनऊ वाला है, ठीक है।
नेक्स्ट है, लोकसभा की सीटें यूपी से कितनी हैं? 80। राज्यसभा की सीटें हैं 31। विधानसभा की सीटें कितनी हैं? वो हैं, सॉरी माफ़ कीजिएगा कॉल आ गई थी बीच में। विधानसभा की सीटें कितनी हैं? 404, जिसमें हमेशा एक सीट आंग्ल भारतीय वाली वो हमेशा खाली रहती है, तो एट प्रेजेंट आप 403 कह सकते हैं। लेकिन ऑप्शन में अगर 404 होता है कि विधानसभा में यूपी में अधिकतम कितनी सीटें हैं, तो 404 टिक करना है। वर्तमान में कितनी है? 403। विधान परिषद में कितनी है यूपी में? 100 सीटें हैं, ठीक है। यूपी में कुल कितने कृषि जलवायु प्रदेश हैं? एग्रो क्लाइमेटिक जोन, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, बार बार आता है। यूपी में 9 हैं, ठीक है। यूपी की जो सबसे पुरानी नहर है वो है पूर्वी यमुना नहर, ईस्ट यमुना कैनाल, ठीक है। किसान बही योजना कब शुरुआत की गई थी? 1992 में यूपी में। यूपी की सबसे बड़ी नहर कौन सी है? क्वेश्चन बार बार आता है, शारदा नहर, ठीक है। यूपी में चकबंदी कब लागू हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में। किसान मित्र योजना यूपी में लागू हुई 18 जून 2001 में। आप कहेंगे 2001 का डेटा आप क्यों याद करना है, ये कभी भी क्वेश्चन आ जाते हैं, याद रखना यूपी में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कृषि निर्यात जोन के लिए कौन-कौन सी जगह फेमस है, यानी एक्सपोर्ट के लिए कौन सी जगह किस चीज़ को बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट करती है? तो आलू बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है आगरा से, ठीक है, तो आगरा फेमस है आलू के लिए। लखनऊ एक्सपोर्ट जोन है आम के लिए। सहारनपुर एक्सपोर्ट जोन है आम के लिए। सबसे ज़्यादा सिंचाई होती है यूपी में नलकूप से, ठीक है, उसके बाद नहरों से और उसके बाद कुएं से, ठीक है। जो नलकूप है, ट्यूब वेल्स हैं, उससे सबसे ज़्यादा होती है यूपी में सिंचाई, फिर नहर कैनाल से और फिर कुओं से, वेल्स से, ठीक है। नेक्स्ट है, ये रिपोर्ट अब 2019 की आ गई है, तो इस रिपोर्ट में तो हम 2019 की जो रिपोर्ट है उसके अनुसार देखिए, क्योंकि ये पुरानी रिपोर्ट का डेटा है, ठीक है। लेकिन हाँ, ये डेटा अभी भी यही है, सर्वाधिक वन प्रतिशत सोनभद्र में ही है, ठीक है। तो इसको अभी छोड़ देते हैं, आगे बढ़ते हैं। सबसे पुराना वन्य जीव विहार उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित किया गया था, कौन सा है? चंद्रप्रभा, ठीक है, चंदौली में है यूपी के। सबसे बड़ा वन्यजीव विहार पूछे तो वो है हस्तिनापुर, मेरठ में, ठीक है। सबसे बड़ा वन्यजीव विहार हस्तिनापुर, सबसे पुराना चंद्रप्रभा। सबसे छोटा पूछे तो पटना जीव विहार है एटा में, याद रखिए पटना में नहीं है ये, एटा में है यूपी के पटना जीव विहार। सबसे बड़ा पक्षी विहार पूछे तो लाख बहोशी पक्षी विहार है कहाँ पर? कन्नौज, जिसको हम इत्र नगरी कहते हैं, ठीक है। लाख बहोशी पक्षी विहार सबसे बड़ा पक्षी विहार है। नेक्स्ट है हृदय रोग संस्थान एवं जेके कैंसर संस्थान, ये कहाँ पर है? ये है कानपुर में। उत्तर प्रदेश भाषा विभाग कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ अट्ठावन में। ये नोट्स आप अपने खुद से बना लीजिएगा। यूपी संस्कृत संस्थान उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापित किया। यूपी हिंदी संस्थान उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापित किया गया।
नेक्स्ट पॉइंट है, यूपी का पहला हिंदी पत्र कौन सा था? बनारस अखबार था, 1845 में स्थापित किया गया, ठीक है, शुरुआत हुई इसकी। उर्दू पत्र पहला उर्दू अखबार तो वो था सरदल, यह 1846 में स्टार्ट किया गया। ये भले ही आप भूल जाएं, इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। भारतीय विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान विष के लिए है, यानी टॉक्सिक्स के लिए है, कहाँ पर है? लखनऊ में, इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है, कई बार आ चुका है, राष्ट्रीय वनस्पति नेश-, नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये कहाँ पर है? ये भी लखनऊ में है। औषधियों वाला भी लखनऊ में, लखनऊ में काफ़ी है। चीनी वाला ये इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है, ये है कानपुर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इंडियन टेक्नोलॉजिकल रिसर्च सेंटर, ये भी कहाँ पर है? लखनऊ में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है। आई वी आर आई, ये एक विश्वविद्यालय है वेटरनरी का, ठीक है, पशु चिकित्सा का, कहाँ पर है? इज्जत नगर, और ये कहाँ पर है? इज्जत नगर बरेली में, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़े, हथकर के लिए कहाँ पर है? तो ये है वाराणसी में, ठीक है। कृषि वानिकी, ये वाला भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कहाँ पर है? झांसी में। गन्ने वाला कहाँ पर है? लखनऊ में। और दलहन दालों वाला है कानपुर में, ठीक है। नेक्स्ट है vegetable research, Indian Institute of Vegetable Research, यानी सब्जियों के अनुसंधान के लिए जो इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पर है? वाराणसी। ये चार पांच बड़े इंपॉर्टेंट है, इनको अलग से लिख लीजिएगा अपनी कॉपी में, याद कर लीजिएगा, ठीक है। थोड़ी डिफिकल्टी है, कंफ्यूजन वाली है, तो ऐसे याद कर लेना किस किस का लखनऊ में है, ठीक है, इस तरीके से किस किस का कानपुर में, किस किस का वाराणसी में, ऐसे, ठीक है। अ, इनको आप छोड़ सकते हो नीचे वाले, ठीक है, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है, अ, ये जनगणना से रिलेटेड है, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं यूपी का कोई एग्जाम देंगे तो। सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले जो यूपी के हैं वो है जौनपुर, ठीक है, जिसका है 1024, फिर है आजमगढ़, फिर देवरिया और फिर प्रतापगढ़। न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले अगर हम बात करें तो न्यूनतम स-, जनसंख्या वाला है महोबा, इसको याद रखना, फिर चित्रकूट, फिर हमीरपुर, फिर श्रावस्ती। पहला पहला याद रख लेना, बाकी नहीं भी याद रखते चलेगा, ठीक है, एक दो याद रख लेना बस। नेक्स्ट है न्यूनतम लिंगानुपात वाला, तो वो है गौतम बुद्ध नगर, जिसको हम नोएडा कहते हैं, ठीक है। नोएडा एक्चुअल में जिला नहीं है, जिला है गौतम बुद्ध नगर, 851 है केवल यहाँ का। फिर हमीरपुर, फिर बागपत। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व तो वो है गाजियाबाद 3971, उसके बाद वाराणसी 2395, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व कहाँ का है? तो वो है ललितपुर का 242 मात्र, ठीक है। उसके बाद सोनभद्र, उसके बाद हमीरपुर। सर्वाधिक साक्षरता की बात करें तो ये तुक्का ही मार सकते हो, कहाँ पर है? नोएडा में है, गौतम बुद्ध नगर, फिर कानपुर, फिर औरैया और फिर इटावा। न्यूनतम साक्षरता कई बार आ चुका है, श्रावस्ती में है 46.74% केवल, ठीक है। साक्षरता की परिभाषा क्या है? न्यूनतम 7 साल का हो, अपना नाम लिखना, बोलना, पढ़ना जानता हो, ठीक है।
नेक्स्ट है, सर्वाधिक महिला साक्षरता दर कहाँ की है? तो वो है कानपुर की, ठीक है। यहाँ याद रखना, ये पूरा टोटल साक्षरता थी, यहाँ महिला की केवल बात हो रही है, तो महिला की सबसे ज़्यादा साक्षरता दर है कानपुर में, नोएडा में नहीं है। और न्यूनतम कहाँ पर है? वो है श्रावस्ती में। ये सेम डेटा है ऊपर वाला ही, ठीक है। सबसे अधिक एससी वाला राज्य पूछें तो वो कौन सा है? यूपी ही है। सबसे ज़्यादा एससी पूरे भारत में किस राज्य में है? यूपी, ठीक है। और प्रतिशत के आधार पर सबसे ज़्यादा एससी कहाँ पर है? वो पंजाब में है। यूपी के अगर हम शिशु लिंगानुपात की बात करें तो यूपी का जो शिशु लिंगानुपात है वो है 902, ठीक है। यूपी का जो शिशु लिंगानुपात है वो कितना है? वो है 902। सर्वाधिक एसटी वाले जिले, सबसे ज़्यादा एसटी यूपी में कहाँ पर है? वो है सोनभद्र जिले में, ठीक है। यूपी में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? वो है थारू, ठीक है, जो दिवाली को शोक के रूप में मनाते हैं। फिर बोक्सा या बुक्सा कहते हैं, ये वाली है, ठीक है। ये बुक्सा या बोक्सा जनजाति है, ये कहाँ मिलती है? ये बिजनौर में रहते हैं, ठीक है। थारू मेनली महाराजगंज में, श्रावस्ती में और बहराइच में मिल जाएंगे। एक बैगा और जनजाति है, ये सोनभद्र में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, Central Pulp and Paper Research Institute ये कहाँ पर है? ये है सहारनपुर में। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिकल्स ये है नोएडा में। वीवी गिरी नेशनल लेबर इंस्टीट्यूट ये कहाँ पर है? ये भी नोएडा में है। नॉलेज पार्क ये इंपॉर्टेंट है, ये नॉलेज पार्क कहाँ पर है? अब आपको पता भी होगा, ये एक मेट्रो स्टेशन भी बन गया है, ठीक है। एक्वा लाइन चल रही है यहाँ पर, ये है ग्रेटर नोएडा में, ठीक है, परी चौक के पास पड़ता है। ट्रोनिका सिटी कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट है, गाजियाबाद। ये ऊपर के तीन नहीं याद रखोगे चलेगा, ठीक है, ये दोनों जरूर याद रखना। लेदर पार्क ये आप तुक्का ही मार सकते हो, आगरा, ठीक है। निर्यात संबंधन औद्योगिक पार्क आगरा और ग्रेटर नोएडा में है। टेक्सटाइल एंड हौजरी पार्क ये है कानपुर में, ठीक है। मेगा फूड पार्क कहाँ पर है? यह है बरेली में। साइबर सिटी किसको कहते हैं? कानपुर को कहते हैं। S T P I software technology park of India ये कहाँ पर है? सो सॉफ्टवेयर वगैरह के लिए कहाँ पर है? नोएडा में है, ठीक है। ये चीज़ आप तो ही मार सकते हो नोएडा वाला, क्योंकि सॉफ्टवेयर वगैरह का वहीं पर है। इलेक्ट्रॉनिक सिटी किसको कहते हैं? नोएडा को कहते हैं। एग्रो पार्क कहाँ कहाँ है? बाराबंकी व वाराणसी में है। बुद्धा थीम पार्क कहाँ पर है? तो जहाँ पर गौतम बुद्ध ने पहला उपदेश दिया था, सारनाथ में है। परफ्यूम पार्क कहाँ पर है? उद्योग परफ्यूम, परफ्यूम का, तो वही इत्र नगरी कन्नौज में है। सर्वाधिक एसटी वाला जिला प्रतिशत में भी सोनभद्र है और टोटल पॉपुलेशन में भी सोनभद्र है। सबसे कम एसटी वाला जिला ये याद रखना बागपत में सबसे कम ट्राइबल लोग रहते हैं, ठीक है, जनजाति के लोग रहते हैं। सबसे कम एसटी वाला प्रतिशत के आधार पर कौन सा, यानी ये तो गिनती के आधार पर है, प्रतिशत के आधार पर है सबसे कम कन्नौज, ठीक है।
इन पॉइंट्स को आप छोड़ सकते हो जो नीचे हैं। ये पॉइंट याद रखना, यूपी में सर्वाधिक जो जनसंख्या वृद्धि दर नोट डाउन की गई थी वो 2001 की जनगणना में की गई थी। कितना वृद्धि हुई थी जनसंख्या में? लगभग 26 परसेंट, ठीक है। और भारत में सबसे ज़्यादा वृद्धि दर कब मौजूद, कब हुई है? तो वो हुई है 1971 की जनगणना में, सबसे कम 2011 की जनगणना में, ठीक है। 17.7 परसेंट हुई थी 2011 की में, सबसे ज़्यादा 1971 वाली में हुई थी नियर अबाउट 24 परसेंट के करीब, ठीक है। आगे बढ़ें तो यूपी में एक जगह है मलिहाबाद, इसको क्या कहते हैं? आमों का नगर कहते हैं। फेमस फेमस जगह हैं ये, याद रखना। मुरादाबाद किसके लिए फेमस है? एक तो पीतल नगरी कहते हैं इसको और बर्तनों का शहर भी कहते हैं। फिरोजाबाद जो है इसको चूड़ी नगरी या सुहाग नगरी कहते हैं। गाजियाबाद को छोटी दिल्ली या इंडस्ट्रियल नगरी, उद्योग नगरी कहते हैं। आगरा को ताज नगरी या पेठा नगरी कहते हैं, ये आपको पता होंगे कई सारे तो इसमें। अलीगढ़ को ताला नगरी कहते हैं। लखनऊ को नवाबों का शहर भी कहते हैं और बागों का शहर भी कहते हैं, ठीक है। गोरखपुर को नाथ नगर कहते हैं, ठीक है, गोरखनाथ धाम है यहाँ पे, योगी आदित्यनाथ उसी के हैं, ठीक है। कन्नौज को इत्र नगरी कहते हैं। कानपुर को उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहते हैं, इंपॉर्टेंट, और चर्मोद्योग नगर भी कहते हैं, टेनरी के लिए फेमस है, ठीक है, लेदर के लिए फेमस है। गाजीपुर, इसको काशी की बहन कहते हैं, ठीक है। बरेली सूरमा नगरी हो गई। मेरठ क्रांति नगर कहते हैं या कैंची नगरी कहते हैं, ठीक है, कैंची वगैरह है। मेरठ इसके लिए आपको याद रखना होगा, स्पोर्ट्स के सामान के लिए भी फेमस है, ठीक है। रामपुर को चाकुओं का शहर कहते हैं। यूपी स्थापना दिवस कब होता है? 24 जनवरी 1950। बाई चांस ऑप्शन में 24 जनवरी नहीं है तो 26 जनवरी टिक कर देना, ठीक है। राज्य पुनर्गठन कानून कब लागू हुआ था? 1 नवंबर 1956 को, ठीक है। लोकसभा में यूपी से एससी की सीटें कितनी हैं? 17, एसटी की कोई भी सीट नहीं है, ठीक है। एससी की 17 है, एसटी की कोई सीट नहीं है। नेक्स्ट है, राज्य की जनसंख्या का ओबीसी लगभग कितने हैं यूपी में? 40 परसेंट है टोटल जनसंख्या का। जनरल लगभग 22 परसेंट है, एससी लगभग 21 परसेंट है और एसटी लगभग पॉइंट वन परसेंट है, ठीक है। सबसे बड़ा जिला जो यूपी का है क्षेत्रफल के आधार पर वो है लखीमपुर खीरी। सबसे छोटा जिला कौन सा है? वो है हापुड़, ठीक है, वहीं मेरठ के पास ही है, ठीक है, हापुड़। नेक्स्ट है, यूपी के पुराने नाम कौन कौन से हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। उत्तर पश्चिम प्रांत कहते थे 1836 तक, फिर आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत 1877 में पड़ गया ये नाम, फिर संयुक्त प्रांत कहने लग गए 1937 में नाम पड़ गया ये यूनाइटेड प्रोविंसेस, ये इंपॉर्टेंट है, संयुक्त प्रांत अक्सर पूछ लेता है, यूपी का पुराना नाम 1937 में पड़ा था, ठीक है। राजधानी कौन कौन सी रह चुकी है? 1836 में आगरा, अठारह सौ अट्ठावन में इलाहाबाद बनाई गई थी, जो आपने सुना होगा एक दिन के लिए राजधानी बनी थी। 1921 में लखनऊ बनाई गई आंशिक रूप से, और उन्नीस सौ सैंतीस में देन प्रॉपर लखनऊ है, लगातार चलती हुई आ रही है, ठीक है।
सबसे नवीनतम जिले की बात करें जो लेटेस्ट बना है वो बना है अमेठी। प्रदेश में कुल कृषि पारिस्थितिकीय क्षेत्र कितने हैं? कृषि वाले 20 क्षेत्र हैं। प्रदेश में कुल मृदा समूह कितने हैं? आठ हैं। प्रथम टाइगर रिजर्व कौन सा था? दुधवा, ये इंपॉर्टेंट है, 1987, ठीक है। दुधवा कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी में ही है। दूसरा टाइगर रिजर्व पीलीभीत में, शाहजहांपुर में जो पड़ता है। एक से दस लाख आबादी वाले वैधानिक नगर कितने हैं? चौंसठ हैं। दस लाख या उससे अधिक नगरीय आबादी वाले सात हैं और जिले बारह हैं, ठीक है। सात नगर हैं और जिले की अगर हम बात करें दस लाख जनसंख्या वाले तो वो बारह हैं, ठीक है। सर्वाधिक आबादी, सबसे ज़्यादा आबादी कहाँ की है? इलाहाबाद की है। याद रखना ये क्वेश्चन बार बार आता है। सर्वाधिक आबादी कहाँ की है? इलाहाबाद की। अक्षांश की बात करें यूपी के तो तेईस डिग्री बावन मिनट से तीस डिग्री चौबीस मिनट तक फैला हुआ है, यानी 650 किलोमीटर है लगभग। और देशांतर की बात करें तो सतहत्तर डिग्री पाँच मिनट से चौरासी डिग्री अड़तीस मिनट, ये पूर्व में हो गया और ये उत्तर में हो गया, और लगभग 240 किलोमीटर ऐसे फैला हुआ है, यानी ऐसे 650 है और ऐसे 240 है यूपी लगभग, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो जो चौरासी गुम्बद, ठीक है, ये एक मस्जिद टाइप आप कह सकते हैं, एक गुम्बद है, एक बिल्डिंग है, ये कहाँ पर है? जालौन में, ठीक है। कामदगिरी पर्वत कहाँ है? चित्रकूट में। कर्मा लोक नृत्य कहाँ का है? सोनभद्र या मिर्जापुर का है। कर्मा लोक नृत्य कहाँ का है? लोक नृत्य बहुत आते हैं यूपी से, सोनभद्र या मिर्जापुर का है, ठीक है। कजरी कहाँ का है? ये अवध का है। जोगनी ये भी अवध का है। बिरहा बार बार आता है, पूर्वांचल का है। चरकूला बहुत बार आ चुका है, ब्रजभूमि का है। धुरिया ये बुंदेलखंड का है। आल्हा ये भी कई बार आ चुका है, ये भी बुंदेलखंड का है। नटवारी ये है पूर्वांचल का। चौरसिया ये है जौनपुर का, ठीक है। क्वेश्चन आया यूपी में जैन और बुद्ध दोनों से संबंधित जगह कौन सी है? तो वो है कौशाम्बी, ठीक है, वहीं इलाहाबाद के पास है ये। ये कौशाम्बी वो गाजियाबाद वाला नहीं है, ठीक है, इलाहाबाद के पास है कौशाम्बी, श्रावस्ती, कौशाम्बी ये सब, ठीक है। तो यूपी में जैन और बुद्ध दोनों से संबंधित जगह जो है वो है कौशाम्बी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल, नवचंडी मेला होता है यूपी में, कहाँ पर? मेरठ, मैच द फॉलोइंग में आ जाता है। नवरात्रि मेला कहाँ होता है यूपी में? आगरा में। शाकंभरी मेला कहाँ होता है? ये होता है सहारनपुर में। सुलहकुल मेला होता है, इंपॉर्टेंट है, आगरा में। बटेश्वर मेला होता है, ये भी आगरा में। देवा शरीफ ये होता है बाराबंकी में। हरिदास जयंती ये होती है वृंदावन में, ठीक है। और देवा शरीफ का जो बाराबंकी का मेला है, यहाँ सूफी संत है वारिस अली शाह, इनकी मजार भी है। सैयद सलार मेला, मेला बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये होता है बहराइच में, ठीक है। सैयद सलार मेला ये कहाँ होता है? बहराइच में। माघ मेला या कुंभ मेला ये तो बता दोगे, इलाहाबाद में। गोविंद साहब मेला ये अंबेडकर नगर में होता है।
कालिंजर मेला बांदा में, और लास्ट इंपॉर्टेंट कैलाश मेला ये होता है आगरा में, ठीक है। तो ये थे इम्पोर्टेंट मोस्ट UP SPECIAL का डेटा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, ठीक है। ये मैंने बहुत ही चुनिंदा चीज़ें आपको छांट कर दे दी हैं। इतना भी अगर आप पढ़ के चले जाते हैं तो यकीन मानिए यदि UP SPECIAL के 10 क्वेश्चन आते हैं तो आराम से 8 क्वेश्चन आपको नोट्स से मिल जाएंगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ख़ुद के नोट्स इस वीडियो को देखकर बनाएं। अपनी लैंग्वेज में आसानी से चीज़ें याद होती हैं। Thank you.